है दोस्तों कैसे हो आप लो मैं हूँ शुबं मुर्थागत आपका वर्टेन है दोस्तों कुछ समय पहले मैं एक वीडियो बनाई थी गूगल क्लास्रूम में इसमें लिखा था हूँ टू इस्टॉल गूगल क्लास्रूम इन लेप्टॉप ओके तो उसमें घाया था कि गूग पॉजिटिव भी आये जिनको वह जानना था हूँ उन्हें अथा भी लगा वर बहुत लोगों को नेगिटिव भी आये क्योंकि उन्हें जानना था कि इस्टॉल कैसे करें उसको उसके स्टेप्स क्या होंगे उसे यूज करने के लिए बट कोई बात नहीं मैं आज आपके वही चीज लाया हूँ मैं आपको बताऊंगा आज की वीडियो में प्रॉपर बताऊंगा कि आप अपने डेस्टॉप में या अपने पीसी में कैसे गूगल क्लास्रूम को इंस्टॉल कर सकते हो ताकि आप डारेक्ट अक्सेस ले सको पर तुस्टे पहले मैं आपको एक पीस बता दूँ आप इंटरनेट पर कहीं भी सर्च कर होगे कि आप गूगल क्लास्रूम को कैसे डाउनलोड कर सकते हो तो आपको यह बात मालूम होनी ते कि गूगल क्लास्रूम ने कोई भी सॉफ्ट्वेर या एफ लॉंच नहीं किया है डेस्टॉप या पीसी के लिए ओके इसके तरीके होता है कुछ आपको कुछ तरीकों से इसको एक्सेस करना पड़ता है और थर्ट पार्टी सॉफ्टेट्स यूज़ करने पड़ेंगे इसकी मतलब से आप इसे एकसेस कर सकते हैं तो आज की वीडियो में आपको बोई तरीके बताऊंगा तो वीडियो को आखरी तक देखिएगा ताकि आपको जंक से समझ आए और आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब करना न भूलिएगा मेरे चैनल को और नोटिफिक्शन बेल को तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहला तरीका जो है वह है एंड्रॉड एमिलेटर की मदद से आप गूगल क्लास्रूम को यूज कर सकते हो अपने स्टॉप या लैप्टॉप में अब एंड्रॉड एमिलेटर होता क्या है अगर आपको नहीं मारू में तो आपको बहुत सारे मिलेंगे और हो सकते हैं उत में से बहुत आपके एंड्रॉड हो और बहुत ना हो क्योंकि यह लैप्टॉप या पीजी के स्पैसिटिकेशन के हिसाब से चलते हैं किसी में आपको हैंग होगा किसी में इसमूद कर लेगा तो मैं आपके लिए एक एंडर यह भीज़ पीज़ पे आज आगे उसे उस पर क्लिक करने के बाद तु वहां पे से आपको यहां पे iPhone डूड का दिखंगेगा इस पर क्लिक कर देना है जो आप प्लिक कर देंगे तो इसके बाद एक और प्रेस को लेगा तो यहां पर इस्टाट डाउनलोड को ऑप्शन है आपको इस पर भी क्लिक करना है और इसके बाद आपका सॉफ्ट्वेर इस्टॉल हो जाएगा आपके लैप्टॉप या देश्टॉप में ओके आप देख इसके बाद आपको यहां पर यह लोडिंग हो रहा है तो इसके बाद ऐसा कुछ खुझेगा तो आपको नेच्ट पी कर ले रहा है ओके इसके बाद आपको कुछ ऐसा दिखेगा और आपका सॉफ्ट्वेर डाउनलोड होगा तो जब यह कंप्लीट हो जाएगा फिनिस पर आणर दिखेगा थाओको क्यों करना है तो इसके बाद आप देखकेता हो इसके बाद आपको कुछ ऐसा दिखेगा त्सपर इसके हो जाली हों केल सकते हैं आपको यहां पर प्लेस्टोर मिल जाएगा आप यहां प्लेस्टोर में अपने Google Gmail से साइनिंग करते भी इसे Google Classroom को इस्टॉल कर सकते हैं जैसे कि हम अपने मोईल्स में करते हैं अगर आपको security issue लगता है और आप अपना जी में लॉग दिन नहीं करना साथ है इसमें तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक और लिंक दूँगा यह मेरे गूगल ड्राइब का लिंक होगा इसमें मैं आपको गूगल क्लास्ट्रूम का एड दे दूँगा आपको उसे सिंप्ली अपनी PC में डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद वो आपको कुछ ऐसा दिखेगा आप देख सकते हैं यह आपके यह है यह पे डाइट क्लिक करने के बाद आपको उपन वीड करना है और दूश डिपार्ट प्रोग्राम करना है और आपको यहां पे से ब्राउ्स करना है को कि यहां पे डेश्टॉप में जैसे क्लिक करना है कप लेना है और UPDor यहां पर अल्रोट इस पर क्लिक कर देना और देना तो इसे क्या हुगा। आपका य जो Google Classroom बीश्य कि ईससे यह नस historic करेंगे लुद्स केनल यह जी levar बाद आपनीक देखनेगे नुद्धर क्लिकर लिकेगा कि यह तो आपको इस पे क्लिक करना है बस सिंपली तो आप देख सकते हैं क्लिक करने के बाद आप जैसे की Android में चलाते हैं वैसे ही कुल गया है अपना पुटा सेट अप कर देना है आप अपनी Google अगाउंट से लोगिंग कर देना है और Google Classroom में Sign In होदाना है अपनी ID से और आपको आगी की प्रोसेस करनी है जैसे कि आप फून में करते हैं और अगर आपको नहीं पता कैसे करते हैं तो मैं उत्रा आई बटन में लिंक दे रहा हूं अपने उस वीडियो का पहले वाली वीडियो का जिसमें मैंने पताया है आप Google Classroom को कैसे एकसे कर सकते हैं कैसे step-by-step बताया है कि आप कैसे उसे यूज कर सकते हैं आप वो वीडियो देख लेना और इस steps को follow करता है यहां पर इसके लाव आप कुछ चीज़े ऐसी कर सकते हैं कि आप Google पर जाके आप आप अपने ब्राउजर पर जाके Google Classroom पर जाएंगे य URL को URL को select करके left click करके इसे drag and drop कर सकते हो अपने यहां पर टूलबाज में ब्राउजर के तो आपको यहां पर दिल जाएगा प्राउजर तो जब भी आप अपना ब्राउजर कोल गए तो आपको Google पर जाके search करने की ज़चत नहीं पड़ेगी आपको सीधे simply इस पर click कर लेना ह और यह सीधा आपका Google Glassroom कुल जाएगा ओके और एक और तरीका है आप कर सकते हो इसे select कर सकते हो और वैसे ही left click करके drag and drop करना है आपको इसे अपने desktop में यहां पर आप desktop पे कर दोगे drag and drop तो आप देख सकते हो यहां पर एक यह कुल चुका है तो आपको सीधा जाके इसे click करन आप देख सकते हैं ऐसे ओके तो यही कुछ तरीके हैं जिमकी मदद से आप Google Glassroom to desktop या laptop से access कर सकते हैं इसके अलावा आपको पूरे internet पे YouTube पे या कहीं भी से अलावा कोई चीज नहीं मिलने वाली या तो Google या तो आप Android Emulator का यूज कीजे या आप ये जो दो तरीके मैंने बत थोड़ा complicated भी है और थोड़ा time wasting भी है तो इससे आप simply यहा पर drag and drop कर लिया तो यहा पर डाल सकते हैं तो desktop में डाल सकते हैं तो आपने वहां से क्लिक करके सीदा आपका Google Classroom को या जाएगा जो इसको मैंने आपको सबसे easy way बढ़ाया है इसका इसके लावा इसका अभी तक कोई करीकर नहीं आया है और Google Classroom ने भी desktop या आप इसके लिए कोई software इसको launch नहीं किया है तो आप इस तरीके से Google Classroom को यूज कर सकते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आई हो तो प्लीज एक लाइक बटन दवा दीजेगा कमेंट बॉक्स में अपना feedback दीजेगा मुझे मुझे इससे मालूम कलता है आपको क्या जानना है और मैंने कहां बलते हो की है ताकि मैंने शुदार चकूँ और मैं अगली अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए